सरकारी नौकरी का ऐसा गुमान कि डॉक्टर साहब ने कर दी पुलिस से बदतमीजी, अब हुए सस्पेंड। सरकारी डॉक्टर पुलिस से बोला, रखता हूं नौकरी जूते की नोक पर, लगा लो डीएम एसडीएम जिसको चाहो फोन। डॉक्टर बोला, तू सस्पेंड करा दे, मैं नहीं डरता, मैं कोई पुलिसकर्मी नहीं हूं कि नौकरी जाएगी तो कुछ नहीं कर पाऊंगा। डॉक्टर की बदसलूकी का मिला सस्पेंशन वाला इनाम, सरकारी नौकरी को जूते की नोक पर रखने वाला डॉक्टर सस्पेंड।
सरकारी नौकरी मिलते ही कई लोगों की ईमानदारी हवा हो जाती है। जेब में गुलाबी नोट आने लगते हैं तो कोई खाना पूर्ति में लगे रहते हैं। अक्सर सरकारी अस्पताल में डॉक्टरों की लापरवाही और वहां के कर्मचारियों की लापरवाही दिखी जाती है। डॉक्टर्स मरीजों से ऐसे बात करते हैं जैसे फ्री में इलाज कर रहे हों या एहसान कर रहे हों। सरकार से मोटी सैलरी उठाने वाले डॉक्टर्स अपनी प्राइवेट क्लिनिक के दम पर बड़ी बड़ी बातें करते हैं। यहां भी एक डॉक्टर ने यही काम किया है। उसने सीधे पुलिसकर्मी को धमकी दी, तू सस्पेंड करा के दिखा। ये तक कह दिया कि मैं नहीं डरता, मैं कोई पुलिसकर्मी नहीं हूं कि नौकरी जाएगी तो कुछ नहीं कर पाऊंगा। वहीं दूसरी तरफ पुलिसकर्मी अच्छे तरीके से बात कर रहा था और सरकारी डॉक्टर अपनी सरकारी नौकरी का गुमान दिखा रहा था। जिसके बाद क्या हुआ? हुआ ये कि अब डॉक्टर सस्पेंड हो गया है। असल में पुलिसकर्मी अपने साथ दो घायलों को लेकर अस्पताल पहुंचे थे। दोनों का एमएलसी यानी मेडिकल लीगल सर्टिफिकेट बनाना था। मध्य प्रदेश के शाहपुर में ड्यूटी पर तैनात थे डॉक्टर रघुवीर सिंह। पुलिसकर्मी ने एमएलसी बनाने के लिए कहा, जिस पर डॉक्टर भड़क गया। पहले एक व्यक्ति की एमएलसी बना दी, फिर दूसरे के लिए कहा कि यह मेरे क्षेत्र के अस्पताल के अंतर्गत नहीं आता है, इसे दूसरी जगह ले जाइए। जिस पर पुलिसकर्मी ने बताया कि जिस अस्पताल की आप बात कर रहे हैं अभी वहां कोई डॉक्टर नहीं है, ऐसे में जिला अस्पताल में ही यह काम हो सकता है। इधर डॉक्टर बुरी तरह से पुलिसकर्मी पर भड़क गया। डॉक्टर ने पुलिसकर्मी से कहा कि मैं सरकारी नौकरी को जूते की नोक पर रखता हूं, मैं शौक से नौकरी करता हूं, पुलिस नहीं हूं कि मुझे चिंता है कि नौकरी जाने के बाद मैं क्या करूंगा। कलेक्टर से भी फोन लगवा लो, मैं मेडिकल नहीं करूंगा। यही नहीं, कांस्टेबल से बदतमीजी भी की। उसने यह कह दिया कि तू सस्पेंड करा के दिखा, मैं नहीं डरता। गुस्सैल रवैये को अपनाते हुए डॉक्टर ने थाना प्रभारी के खिलाफ भी अपशब्द कहे और फिर तीसरी आंख से ये भी नहीं बच पाए। वीडियो वायरल हुआ, जिस पर अब कार्रवाई हुई है। वहीं कांस्टेबल ने भी अपनी शिकायत में बताया कि दूसरी एमएलसी के लिए बोलने पर डॉक्टर ने बदतमीजी करना शुरू कर दिया। वह दो टूक कहने लगा कि शाहपुर थाने से हो तो मैं यह एमएलसी नहीं कर सकता, शाहपुर में सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र है, वहां जाओ। तो कांस्टेबल ने उस अस्पताल से बात भी कराई, बावजूद इसके डॉक्टर अपशब्द कहता रहा और सरकारी नौकरी का घमंड दिखाता रहा। मध्य प्रदेश सरकार ने अब इस मामले में कार्रवाई की है। बदतमीजी करने वाले डॉक्टर को सस्पेंड कर दिया गया है।